नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और स्वागत है आप सभी का RKJ_civil pathshala YouTube channel पर। दोस्तों, आज संडे है और संडे के दिन हमारा जो मेन फोकस रहता है वो पूरा का पूरा साइंस की न्यूज़ के ऊपर रहता है, इसलिए साइंस के कुछ चैप्टर आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पहले नंबर का जो आर्टिकल हम देखने वाले हैं वो फॉकलैंड से रिलेटेड है। फॉकलैंड के लैंडस्केप में किस प्रकार से परिवर्तन आया है, इसको हम थोड़ा सा साइंटिफिक तौर पर देखने वाले हैं कि क्या यहाँ पर कभी रेन फॉरेस्ट हुआ करते थे, किस प्रकार से चेंजेस आया, कितने पुराने पेड़ पौधे यहाँ पर उनके फॉसिल्स हमको देखने को मिले हैं, ये सारी चीज़ें पहले आर्टिकल में देखेंगे। इसके अलावा जो हेल्थ सर्विसेज हैं उसके कमर्शियलाइजेशन से रिलेटेड है। आज के समय में देखा जाए भारत में सरकार को आगे आकर के हेल्थ सर्विस प्रोवाइड करना पड़ता है। हम सरकारी हॉस्पिटल क्यों जाते हैं? क्योंकि हमारे पास में इतना रुपए पैसा नहीं रहता है कि हम बड़ी-बड़ी बीमारी का इलाज करा सकें प्राइवेट सेक्टर में। लेकिन सरकार आज के टाइम में क्या काम कर रही है, बहुत सारे सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर को भी घुसाते जा रही है। इससे जो हमारा हेल्थ सेक्टर है उसका कमर्शियलाइजेशन हो रहा है और ये जो प्राइवेट सेक्टर रहते हैं ना वो खाली नोट के लिए काम करते हैं। इसके ऊपर भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे। इसके अलावा भी बहुत से आर्टिकल हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि जो पेड़ पौधे हैं वो कैसे करके एनवायरमेंटल के प्रति एडाप्टेशन करते हैं, कैसे करके वो अपने वातावरण को एक्सेप्ट कर पा रहे हैं। इसके अलावा एमू के जो पंख होते हैं उनके रिडक्शन से रिलेटेड भी एक आर्टिकल यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। और फिर साथ ही साथ साइंस का एक और आर्टिकल है जो कि धरती की बनावट, धरती की बनावट मतलब धरती के अंदर अलग-अलग हमको आ, कहना चाहिए सेगमेंट देखने को मिलता है, जैसे कि भूपर्पटी, प्रवार और कोर, कोर हम जिसको बोलते हैं। तो जो मेंटल है भूपर्पटी का, अर्थ का जो मेंटल है उसके बारे में यहाँ पर कुछ रिसर्च सामने आई है, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो ज़्यादातर जो आर्टिकल हैं आज के वो साइंस से रिलेटेड ही हैं, इसलिए आज इन सब के बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, साइंस का ये जो पहला आर्टिकल हम देखने वाले हैं वो फॉकलैंड आइलैंड के लैंडस्केप में हुए परिवर्तन से रिलेटेड है। आज से 30 मिलियन साल पहले की बात करें और आज की दुनिया को देखें फॉकलैंड आइलैंड की, तो बहुत कुछ हमको परिवर्तन देखने को मिला है। आज के समय में हमको यहाँ पर ट्री लेस एनवायरनमेंट देखने को मिलता है, मतलब ये जो एरिया है ये वृक्षविहीन है, ऊबड़ खाबड़ है, घास का मैदान वाला जो परिदृश्य है 30 मिलियन वर्ष पहले तक हरे भरे विविधतापूर्ण वर्षा वनों का घर हुआ करता था। आखिर ऐसा क्या हुआ कि आज के समय में इतना सारा चेंजेस आया है, इसके बारे में ये स्टडी सामने आई है। ये स्टडी बताती है कि जो साउथ अटलांटिक आर्किपेलागो है, ये भी कभी कवर्ड हुआ करता था कूल वेट वुडलैंड वाले एरिया से, similar to the present day rain forest found in Tierra del Fuego. ये वाला जो एरिया है, ये एरिया भी कभी कूल वेट वुडलैंड से घिरा हुआ था, कभी यहाँ पर भी बहुत बेहतरीन हमको पेड़ पौधे देखने को मिलते थे। जैसा कि हम देखते हैं प्रेजेंट के टाइम में जो रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं टिएरा डेल फ्यूगो में, कहाँ पर? साउथ अमेरिका के टिप वाले हिस्से में, मतलब एकदम आखिरी छोर पर हमको ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। वैज्ञानिक लोगों ने रिसर्च कंडक्ट कराया था, ठीक है। अब इनको कुछ क्लूज मिले थे, इनको कुछ हिंट मिला था कि आखिर ऐसा क्या हुआ है। तो उन्होंने सबसे पहले तो क्या काम किया, यहाँ जो फॉसिल्स उनको देखने मिले थे उनकी उन्होंने खुदाई करी थी। यहाँ पर उनको एंशिएंट फॉरेस्ट देखने को मिला था। तो इससे ये चीज़ पता चल जाता है कि भाई यदि हमें इसके फॉसिल मिले हैं और पार्टिकुलरली जो अवशेष के बारे में जानकारी है ना, पोर्ट स्टैनली के घनिष्ठ समुदाय के मौखिक रूप से इनको जानकारी मिली थी। मतलब लोगों ने इनको जानकारी दी थी, वो भी मौखिक रूप से। अब उनको तो ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं रहती है वैज्ञानिक खोज के बारे में, तो उन्होंने खाली बताया था कि यहाँ यहाँ हमको ये ये चीज़ देखने को मिल रही है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है कि इन्होंने परफेक्टली प्रिजर्व प्री हिस्टोरिक ट्री के कहना चाहिए जो अवशेष हैं उनकी खोज करी थी। And pollen at a building site in early 2022। And बोला जाता है कि इन्होंने क्या काम किया, चाहे वो पराग हो चाहे वो वृक्ष के अवशेष हो, 2020 की शुरुआत में एक निर्माण स्थल पर पूरी तरह से संरक्षित ये अवशेष उनको देखने को मिले थे। अब बहुत सारी जगह ऐसी हैं, जैसे कि यदि हम बात करें स्टैनली हार्बर के पास टुसैक हाउस में पीट परतों और जमाव के नमूने के साइड से निकाले गए थे। इनको आगे और भी जो है पीट की लेयर देखने को मिली, बहुत सारा डिपॉजिट रिमूव किया गया था टुसैक हाउस से। ये कहाँ पर पड़ता है? स्टैनली हार्बर में पड़ता है। And these were carefully transported to Australia. इनको ऑस्ट्रेलिया क्यों भेजा गया? ताकि लेबोरेटरी के माध्यम से हम टेस्टिंग कर सकें कि ये वास्तव में आखिर हमको किसके अवशेष मिले हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ वेल्स में ये अवशेष भेजे गए थे।
इनकी सैंपलिंग करी गई थी एंड जो लकड़ी थी उसका एनालिसिस किया गया था with specialise scanning electron microscope. तो यहाँ पर एक नया उपकरण हमको देखने को मिला है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। इसके माध्यम से स्कैनिंग करी जाती है और हम किसी लकड़ी के बारे में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी हासिल कर सकते हैं। एंड यहाँ से ये पता चला है कि यहाँ पर जो पेड़ पौधे पाए जाते हैं ना, ये काफ़ी पुराने हैं, बहुत पुराने हैं। To obtain conclusive result from radiocarbon dating, so pollen spores were used instead. अब इन्होंने क्या काम किया, लकड़ी को अब हम एक काम करते हैं साइड में रख देते हैं। इसके अलावा जो पोलन स्पोर्स हैं इसका उन्होंने इस्तेमाल किया था, ठीक है, ताकि इससे भी हम थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर तरीके से अंदाज़ा लगा सकें। तो पेड़ के जो अवशेष हैं ना, उनको बहुत पुराने लगे, इसलिए उन्होंने क्या काम किया, जो पराग के बीजाणु होते हैं इनका उपयोग किया था। अब पराग के माध्यम से, पोलन के माध्यम से जब स्टडी करी गई तो वैज्ञानिक लोग इस निष्कर्ष पर पहुँचे थे कि पेड़ के तने और शाखाएँ 15 से लेकर के 30 मिलियन वर्ष पुरानी हैं, ठीक है। और इस चीज़ को प्रकाशित किया गया था अंटार्कटिक साइंस जर्नल में, साइंस पत्रिका में इसको कहना चाहिए प्रकाशित किया गया था। देखा जाए करोड़ों साल पहले दक्षिणी अटलांटिक की जलवायु आज की तुलना में बहुत गर्म और नम हुआ करती थी। वर्षा वन के वातावरण को बनाए रखने में ये सक्षम हुआ करती थी। ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की तुलना में ठंडा रहा होगा, जिनके बारे में हम आमतौर पर सोचते हैं, जैसे कि अमेजन वर्षा वन। लेकिन फिर भी पौधे और पशु जीवन के एक समृद्ध विविध पारिस्थितिक तंत्र को बनाए रखने में सक्षम था। अब फाकलैंड में उगने वाली कई सारी वृक्ष की प्रजातियाँ विलुप्त हो चुकी हैं, लेकिन संभवतः दक्षिणी गोलार्ध के अधिकांश भाग को कवर करने वाले वर्षा वनों से आने वाली पश्चिमी हवाओं के साथ ये प्रजातियाँ द्वीपों पर उग आई होंगी। अब यहाँ पर हवा बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है और हवा इंपॉर्टेंट होती है तो इनके जो परागकण होते हैं ना पौधों के, वो भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तभी जाकर के कहना चाहिए एक जगह से दूसरी जगह पौधों में प्रजनन संभव हो पाता है। इसके बाद साइंस की जो नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये पृथ्वी के मेंटल से जुड़ी हुई है। मेंटल वाला हिस्सा हम किसको बोलेंगे, जो कि कहना चाहिए बीच का हिस्सा है। सबसे ऊपरी जो परत होती है जिसको हम लिथोस्फीयर बोलते हैं, crust and upper most solid mantle. Mantle का भी इसमें कुछ हिस्सा जाता है, ज़्यादातर हिस्सा इसका क्रस्ट का रहता है। तो क्रस्ट, मेंटल एंड कोर, तीन परतों को मिलाकर के हमारी पृथ्वी का गठन हुआ है। सबसे निचला वाला जो हिस्सा होता है वो सॉलिड है, जिसको हम इनर कोर बोलते हैं।
इसके बाद आ जाता है आउटर कोर, जो कि लिक्विड है, जिसको हम मेंटल बोलते हैं, ठीक है। एस्थेनोस्फीयर भी इसको अब बोला जाता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, अलग-अलग डिस्टेंस में हमने इसको बांट दिए हैं। जैसे कि ज़ीरो से लेकर के हंड्रेड किलोमीटर वाला जो एरिया होता है वो क्रस्ट के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। इसके बाद उनतीस सौ किलोमीटर तक का एरिया है, फिर है पाँच हज़ार एक सौ किलोमीटर का एरिया और छः हज़ार तीन सौ अठहत्तर, मतलब इक्यावन सौ से यदि हम नीचे जाते हैं तो वो इनर कोर मतलब कोर वाला एरिया चालू हो जाता है। इसके बाद उनतीस सौ से लेकर के इक्यावन सौ वाला जो एरिया होता है वो मेंटल के अंतर्गत आता है। अब स्टडी में ये बात पता चली है कि जो ज्वालामुखी हॉटस्पॉट का जब मूल्यांकन किया गया, मतलब बहुत सारी जगह का अध्ययन किया गया है जहाँ पर हमको ज्वालामुखी हॉटस्पॉट देखने को मिल रहा है, जैसे कि चाहे वो हवाई द्वीप हो, चाहे वो सामोआ हो, या फिर आइलैंड में फट रहे ज्वालामुखी हो। ऐसा माना जा रहा है कि पृथ्वी के मेंटल में एक वर्ल्ड वाइड एकदम एक समान वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड लेवल पर है, हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, वर्ल्ड वाइड की चर्चा कर रहे हैं। यहाँ पर एक यूनिफॉर्म रिजर्वायर मौजूद है, ठीक है, अर्थ के मेंटल में। ये बात पता चली है, एक एवोल्यूशन किया गया है वॉल्केनिक हॉटस्पॉट का। हमारे धरती में बहुत सारी जगह हैं जहाँ पर ज्वालामुखी कंटिन्यू हमको देखने को मिलता है। अब पूरे वर्ल्ड लेवल पर, पूरे वर्ल्ड के मैप को यदि हम देखें, ज्वालामुखी के मैप को, तो इनमें को जो मुख्य मुख्य जगह हो गई हैं वो कौन कौन सी, हवाई है, समोआ है, या फिर हम आइसलैंड की बात कर रहे हैं। फाइंडिंग से ये पता चला है कि अर्थ का जो मेंटल होता है ये बहुत ज़्यादा केमिकली होमोजेनियस है। केमिकली होमोजेनियस का मतलब ये है एक समानता, एक रूपता हमको देखने को मिलती है, जबकि वैज्ञानिक लोग पहले सोचते थे कि उतनी ज़्यादा समानता यहाँ पर नहीं है। That lavas only acquire their chemical flavours in route to surface, ठीक है। अब लावा निकल करके सब सरफेस में आता है, ठीक है। अब उसका भी हम अध्ययन करते थे कि इस लावा में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, और लावा केवल सतह पर आने के दौरान ही अपने रासायनिक कहना चाहिए जो भी उनकी क्वालिटी है वो ऊपर आने के बाद ही हमको पता चलता है। अब मेंटल किस चीज़ से बना है ये जानना हमारे लिए इस बात को समझने के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमारा ग्रह कैसे करके बना है, समय के साथ मेंटल कैसे करके डेवलप हुआ है, मेंटल वाली जो लेयर है कैसे करके डेवलप हुई है।
नेक्स्ट वाली जो साइंस की न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये कुल मिलाकर के देखा जाए आसान शब्दों में हम कहें तो plant adaptation कैसे करके plant adaptation का यदि हम अध्ययन करते हैं तो इसका उपयोग हम कर सकते हैं क्रॉप इम्प्रूवमेंट के इम्प्रूवमेंट के लिए। क्रॉप इम्प्रूवमेंट कैसे करके हम ला सकते हैं। तो एक स्टडी कंडक्ट कराई गई थी जेनेटिक मैकेनिज्म के माध्यम से। इसके लिए हमने ट्रांसजनरेशनल फोनोटाइप प्लास्टिसिटी का अध्ययन किया था। अब ये जो ट्रांसजनरेशनल फेनोटाइप कहना चाहिए, ट्रांसजनरेशनल फोनोटाइप प्लास्टिसिटी होती है, इसको शॉर्टकट में हम कहते हैं कि इसके माध्यम से ये संभव हो पा रहा है। तो जो ट्रांस ट्रांसमिशन हो रहा है नॉन जेनेटिक मॉडिफिकेशंस का, इससे एक मैकेनिज्म बन जाता है प्लांट के लिए, वो रिमेंबर कर पाते हैं, अडाप्ट कर पाते हैं एनवायरमेंटल कंडीशन को एक्सपीरियंस्ड बाय their ancestor. ठीक वैसे ही जैसे कि आज के समय में बच्चा अपने बच्चे के अंदर बहुत सारी जो क्वालिटीज़ होती हैं ना, उसके वंशजों से उसको मिल जाती है। ठीक इसी प्रकार की चीज़ें हमको इस गुण के माध्यम से, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, ट्रांसजनरेशनल फेनोटाइप प्लास्टिसिटी बोल रहे हैं, ये काफ़ी एक क्रूशियल फैक्टर हो जाता है plant adaptation में, तभी जाकर के वो एनवायरमेंटल चेंजेस को अपना पाते हैं। इसके लिए इन्वेस्टिगेट किया गया था अरबिडोप्सिस थालियाना का। इसको ग्रोन किया गया था under different light condition across generation. Researcher लोगों ने ये डेमोन्स्ट्रेट किया था कि कैसे करके मैटरनल एनवायरनमेंट शेप करता है ऑफस्प्रिंग स्ट्रेट को, मतलब हमने उसको अलग-अलग कंडीशन में रखा है, अलग-अलग टाइम पीरियड में हम उसको चेक किए हैं। इस, इससे उसकी बॉडी में, पेड़ पौधे में कौन-कौन से परिवर्तन आ रहे हैं, इस चीज़ का यहाँ पर अध्ययन किया था। अब यहाँ से जो भी फाइंडिंग निकल कर के सामने आई है, इससे हम कुछ नई स्ट्रेटजी तैयार कर सकते हैं ताकि हम क्रॉप में इम्प्रूवमेंट ला सकें। एंड वैज्ञानिक लोगों ने आइडेंटिफाई किया है कुछ क्रिटिकल जेनेटिक रीजन्स को, जो कि किससे जुड़ा हुआ है, ट्रांसजनरेशनल फोनोटाइप प्लास्टिसिटी से जुड़ा हुआ है।
इसके बाद साइंस वाली जो अगली न्यूज़ हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये वाली न्यूज़ आई है एमू बर्ड के बारे में, एक रिसर्च आया है। एक स्टडी कंडक्ट कराई गई थी जिसके माध्यम से हम समझ पा रहे हैं कि एमू का जो विंग रिडक्शन हो रहा है इसके लिए कौन सा मैकेनिज़्म काम करता है। तो सबसे पहले एमू के बारे में कुछ बेसिक जानकारी हम देखते हैं। ये एक फ्लाइटलेस रनिंग बर्ड वाली जो फैमिली है उससे बिलोंग करता है। इसको हम रेडेटाइस बोलते हैं। ये most primitive of the modern bird family माना जाता है। ये सेकंड लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है वर्ल्ड का। The ostrich is the largest, ostrich largest है। इसके बाद सेकंड लार्जेस्ट हो जाता है लिविंग बर्ड कौन सा, एमू हो जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये केवल और केवल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। आ, देखा जाए तो जो मोस्ट ऑफ द कॉन्टिनेंट है ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। साथ ही साथ जो कोस्टल वाला रीजन है से लेकर के हाई इन स्नोवी माउंटेन में भी हमको ये पक्षी देखने को मिलता है। फीचर्स की बात करें एमू की, जो कहना चाहिए डेढ़ मीटर की हाइट होती है, पाँच फीट, एंड में इसका जो वज़न है वो पैंतालीस किलो तक हो सकता है, हंड्रेड पाउंड। वहीं यदि हम एडल्ट फीमेल एमू की बात करें, ये बड़े होते हैं एंड हैवी होते हैं मेल की तुलना में। बोथ सेक्सेस आर ब्राउनिश, दोनों का कलर लगभग एक सा ही रहता है, with a dark grey head and neck. Dark grey grey head and neck हमको देखने को मिलती है। एंड बोला जाता है कि इसकी जो स्पीड होती है ना वो 50 किलोमीटर पर हवर के हिसाब से ये लोग भाग सकते हैं। साथ ही साथ इनके जो लेग होते हैं ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहते हैं, सेवन फीट की ये जंप लगा सकते हैं। एंड ये लोग जो होते हैं ओमनीवोरस होते हैं, मतलब जो भी मिल जाएगा खा लेंगे। लाइफ स्पान की बात करें पाँच से लेकर के टेन ईयर्स इनका होता है। साथ ही साथ आई यू सी एन का कंजर्वेशन लिस्ट में इनको शामिल किया गया है, ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। तो आई यू सी एन की रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में इनको डाला गया है, ये हमारे लिए सबसे बड़ा फैक्ट हो जाता है। अब यहाँ पर एमू की चर्चा करी जा रही है पार्टिकुलरली इनके विंग के रिडक्शन को लेकर के, ठीक है। इनके जो पंख हैं इनमें यदि रिडक्शन हो रहा है तो आखिर क्या रीज़न हो सकता है। वैज्ञानिक लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण मैकेनिज्म निकाले हैं, कैसे करके रिडक्शन हो रहा है, कैसे करके एसीमेट्री हमको देखने को मिलती है एमू के विंग बॉल में। इसकी इनकी जो पंखों की हड्डियां होती हैं ना, उनमें एसीमेट्री हमको दिखाई देती है, ठीक है। एसीमेट्री दिखाई दे रही है मतलब ये होता है कि विषमता कम ज़्यादा कम ज़्यादा हमको देखने को मिल रहा है। तो जो wings not only show significant shortening but the skeletal element also fuse asymmetrically.
इसकी जो हड्डियाँ हैं इसमें हमको, अ, कहना चाहिए लंबाई में कमी देखने को मिली, साथ ही साथ एसिमेट्री भी हमको देखने को मिली थी, मतलब विषमता भी हमको देखने को मिली थी। ये चीज़ हाईलाइट करता है कि कैसे करके डिफरेंस पैदा हुआ है एम्ब्रियोनिक एंड फेटल मूवमेंट। ये प्ले करता है एक पाइवटल रोल, महत्वपूर्ण role in driving morphological evolution, shedding light on complex developmental process that shape skeletal structure. तो सबसे बड़ी बात यहाँ कर जो निकल करके आई है वो होती है भ्रूण से रिलेटेड एंड फेटल मूवमेंट से रिलेटेड। ये दो महत्वपूर्ण कारक ऐसे होते हैं जो कि इसकी कहना चाहिए विंग के रिडक्शन के लिए, साथ ही साथ जो, अ, इसकी, अ, शॉर्टनिंग होती है, स्केलेटल का एलिमेंट होता है, ये एसिमेट्रिक क्यों पाई जाती है, तो दो रीजन यहाँ पर निकल करके आते हैं, एम्ब्रियोनिक एंड फेटल मूवमेंट। ये चीज़ हाईलाइट यहाँ से होती है। नेक्स्ट वाली जो साइंस की न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये सरकारी अस्पताल या फिर जो हेल्थ सेक्टर है उसकी कमर्शियलाइजेशन से रिलेटेड है। कमर्शियलाइजेशन का मतलब ये होता है कि कुछ सुविधाएँ सरकार प्रोवाइड कर रही है, लेकिन अब सरकार चाहती है कि प्राइवेट सेक्टर भी ये सुविधाएँ प्रोवाइड करे, लेकिन प्राइवेट सेक्टर कभी भी हम लोगों को फ्री में या फिर अफोर्डेबल प्राइस में चीज़ें नहीं प्रोवाइड कर पाएगा, कभी नहीं प्रोवाइड कर पाएगा, क्योंकि वो हमेशा से ही अपने प्रॉफिट की तरफ देखता है, गरीबी की तरफ या फिर, अ, मजबूरी की तरफ प्राइवेट हॉस्पिटल कभी भी नहीं देखता है। मध्य प्रदेश सरकार ने एक डिसीजन लिया था 2024 में जुलाई के महीने में कि 10 जो जिला अस्पताल हैं इनका हम निजीकरण कर रहे हैं, डायरेक्ट तरीके पर नहीं, इनडायरेक्ट। जैसे कि उसमें बोला गया कि जो 25% बिस्तर रहेंगे भुगतान करने वाले रोगियों के लिए हम रिजर्व कर देंगे। एक हॉस्पिटल है, इसमें 25% जो बिस्तर रहेगा ये प्राइवेट लोगों के लिए उन्होंने रिजर्व कर दिए हैं। अब इसका मतलब ये हो गया कि, अ, जिनके पास में पैसा है वो लोग बेहतर तरीके से अपना इलाज कर पाएंगे, सरकार को इनकम भी अच्छी खासी हो पाएगी। तो यदि ऐसा सरकार कर रही है तो क्या इससे जो ये जो हॉस्पिटल है इसकी कंडीशन सुधर सकती है कि नहीं सुधर सकती है? गरीब लोगों के लिए स्वास्थ्य सेवा क्या काफ़ी आसानी से अब प्रोवाइड हो पाएगी? यहाँ पर क्वेश्चन ये खड़ा हो जाता है।
तो देखिए, अभी देखा जाए तो ऐसी जानकारी ये मिली थी कि 260 करोड़ रुपए के डाउन पेमेंट के बदले में 30 साल के लिए लीज प्रोवाइड करने का प्रस्ताव है। अब ये सही है कि कैसा है, अब ये हमको बाद में पता चलेगा। अब यहाँ पर हमको एक चीज़ और ये भी देखना है कि यदि हम 2019 की बात करें, ठीक है, इसको एग्जीक्यूट किया गया था किसके द्वारा, फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा 2019 के सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम के माध्यम से। इसमें शामिल है कि 60% जो पैसा है टोटल प्रोजेक्ट के कॉस्ट का as a viability gap funding के तौर पर दिया जाएगा। लैंड एंड अदर जो एसेट हैं इनके लिए 60% पैसा है। एंड बोला जा रहा है कि 100% ऑपरेशनल कॉस्ट रिकवरी होने वाली है किसके एवज में, 75% ऑफ बेड जो रहेंगे वो फ्री ट्रीटमेंट के रहेंगे, 25% जो है उनसे क्या, क्या है ना पैसा वसूला जाएगा। हालांकि जो प्राइवेट सेक्टर होता है कभी भी फ्री केयर प्रोवाइड नहीं करेगा जब तक कि वो इस्टेब्लिश नहीं करता है एक मेडिकल कॉलेज को। और यहाँ पर, यहाँ पर भी वो कुछ ना कुछ कहना चाहिए वसूल करेगा, सब्सिडी भी उसको सरकार से चाहिए रहेगी, तब जाकर के ये चीज़ क्लियर हो पाएगी। यदि वीक कैपेसिटी रही उस कंडीशन में this too will go down, ये चीज़ इतनी भी चीज़ जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं वो और भी ज़्यादा डाउन हो जाएगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये जो सरकारी हॉस्पिटल है इसमें कुछ एरिया प्राइवेट वाला बना दिए हैं कि यहाँ से हम पैसा चार्ज करेंगे, या फिर इसका कुछ एरिया को हम मेडिकल कॉलेज के लिए कहना चाहिए दे दिए हैं। अब यहाँ पर जो 25 ठो बेड है वो कौन चला रहा है, मेडिकल कॉलेज चला रहा है। यहाँ पर उसने अपने स्टाफ रखे हैं, बाकी के आधे से ज़्यादा हिस्से में सरकार के स्टाफ काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर कन्फ्यूज़न पैदा होता है। साथ ही साथ यहाँ पर स्वास्थ्य सेवाओं में भी हमको अंतर दिखाई देगा। अंतर कैसा दिखाई देगा कि प्राइवेट सेक्टर में बेहतर सुविधा मिल रही है, बाकी के बचे हुए हिस्से में जबकि हॉस्पिटल को पैसा भी मिल रहा है प्राइवेट सेक्टर से या फिर कॉलेज से, इसके बावजूद भी वो हॉस्पिटल अपनी कंडीशन को सुधार नहीं पा रहा है।